दोस्तों, यदि किसी ऐसी चीज़ की तलाश में है जो कि आपके बालों की लंबाई को दुगनी तेज़ी से बढ़ा दे, हेयर फॉल को कंट्रोल करे, बालों में कालापन लाए और बालों में घनापन लेकर आए, जिसे बार बार बनाना ना भी पड़े, जिसे लगाना भी आसान हो, बनाना भी आसान हो, जिसे हम स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो बस आज मैं आपके लिए बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करने की वही रेमेडी लेकर आई हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लेकर आई हूँ। पसंद आए वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है दोस्तों अरीठा, शिकाकई और आंवला। इन तीनों चीज़ों का इस्तेमाल पुराने समय से ही बालों को काला, घना, लंबा करने के लिए किया आता जा रहा है। पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। हमारे बालों की जड़ों को इतना अच्छा नरिशमेंट मिलता है दोस्तों अरीठा, शिकाकई, आंवला और मेथी के बीजों का इस्तेमाल करने से। कैसे बनाना है चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैंने सोप नट लिया है जो कि एक माइल्ड क्लींजर के जैसा काम करता है। अरीठा, अरीठा के अंदर एक गुठली होती है, उस गुठली को हम बाद में निकाल देंगे दोस्तों। पहले तो ये सूखा हुआ रूप देख लीजिए, वैसे तो इनका पाउडर भी आता है मार्केट में। यहाँ पर जो आंवले देख रहे हैं ना, मैंने घर पर ही आंवलों को काट कर सुखाकर स्टोर करके रखा है। अभी आंवले का सीज़न है, भरपूर मात्रा में ताज़े आंवले हमारे यहाँ आ रहे हैं, सभी के यहाँ आ रहे हैं। तो आप भी आंवले को स्टोर करके रखें, नहीं तो बाज़ार से आप आंवले का पाउडर ले सकते हैं, आप सूखा हुआ आंवले का टुकड़ा भी ले सकते हैं। चौथी चीज़ जो कि हमारे बालों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है दोस्तों, वो है फेनुग्रीक सीड, मेथी के बीज। कमाल के रिजल्ट देते हैं दोस्तों। मेथी के बीजों में भरपूर मात्रा में पोटेशियम होता है, सफ़ेद बालों की समस्या को दूर करता है फेनुग्रीक सीड। यहाँ पर मैंने दो घंटे पहले चार अरीठा, चार शिकाकई की फलियाँ, तीन चार टुकड़े आंवले के और मेथी के बीज एक चम्मच, इन्हें पानी में भिगा दिया था। पानी में भीगने से ये अच्छी तरह से पानी में सोख हो जाते हैं और हमें ज़्यादा से ज़्यादा इनका एक्सट्रैक्ट मिलता है। एक साफ बर्तन ले लिया है जिसमें मैंने अरीठा, शिकाकई, आंवला और फेनुग्रीक सीड को इसमें डाल दिया। अब डालेंगे एक बड़ा ग्लास भरकर पानी और इसे रखेंगे हम बॉईल होने, ताकि इनका बचा कुचा भी जो एक्सट्रैक्ट बच गया वो सारा कुछ इस टॉनिक में आ जाए। देखिए सिर्फ मैंने भी पानी डाला है, आपको इस पानी में थोड़ा सा झाग दिख रहा है ना, क्यों? क्योंकि इसमें अरीठा है। अरीठा बिल्कुल शैम्पू के जैसा ही काम करता है। जैसे शैम्पू हमारे बालों से छुपी हुई गंदगी को बाहर निकालता है, वैसे ही अरीठा एक माइल्ड क्लींजर के जैसा काम करता है। शिकाकई क्या है? एक पौधे की फलियां हैं। जब ये फलियां पौधे में लगे लगे सूख जाती हैं तो इन फलियों को हम तक शिकाकई के रूप में बेचा जाता है। पौधे की पत्तियां हैं, फलियां हैं दोस्तों, कभी नुकसान नहीं कर सकती। शिकाकई प्रोटीन से भरपूर होती है, हमारे बालों की जड़ों को मजबूत बनाती है, जिससे हमारा हेयर फॉल कंट्रोल में आता है। जब बालों की जड़ों को इतना अच्छा नरिशमेंट मिलेगा तो अपने आप उनका टूटना रुकेगा। कमज़ोर बालों को रिपेयर करेगा ये हेयर टॉनिक। आपके बालों में छुपी हुई गंदगी को बाहर निकालेगा, शैम्पू की ज़रूरत ही नहीं है।
पहले समय के लोग इसी से तो हेयर वॉश किया करते थे दोस्तों। एक बड़ा चम्मच भरकर, आप कह सकते हैं टेबल स्पून से बोलें तो टू टेबल स्पून मैंने बड़ा चम्मच भर के चावल डाला है। कोई सा भी चावल डाले, राइस वाटर कमाल का रिजल्ट देता है दोस्तों। बालों से जुड़ी हुई सारी समस्याओं को दूर करता है चावल का पानी। इसीलिए तो आज भी कई देशों में बालों की सुंदरता को बढ़ाने के लिए राइस वाटर का इस्तेमाल किया जाता है। हमारे देश में भी चावल के पानी का इस्तेमाल आज भी किया जाता है बालों को काला घना लंबा करने के लिए। राइस वाटर में कुछ ऐसे एमिनो एसिड होते हैं दोस्तों जो कि हमारे बालों में एक नेचुरल शाइन लेकर आते हैं। इसके अलावा जो राइस वाटर होता है इसमें विटामिन के होता है, विटामिन बी सिक्स होता है। चावल में एक ब्यूटी विटामिन होता है विटामिन बी सिक्स, जो कि हमारे स्किन और बाल दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जब भी हम राइस फ्लोर का इस्तेमाल, चावल के आटे का इस्तेमाल स्किन के लिए करते हैं, हमारी त्वचा में बहुत अच्छी चमक आती है। उसी तरह से बालों में राइस वाटर का इस्तेमाल करने से बाल हमारे सिल्की शाइनी बाल मजबूत होते हैं। इसके अलावा राइस वाटर में भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है और इसीलिए तो चावल का पानी स्किन के लिए और बालों के लिए दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। बढ़िया अच्छा इसे उबालना है 10 मिनट तक स्लो फ्लेम पर आप इसे बॉईल करें, उबल जाए ढाँक दें, ठंडा करने रख दें। यहाँ पर आपको वीडियो बनाकर बताना है, इसलिए मैंने इसे ज़्यादा ठंडा नहीं किया, अभी हल्का सा ये गर्म ही है, मैं इसे छान रही हूँ। और जो छन्नी के ऊपर जो बचा हुआ उसे फेंकना नहीं है, इसका इस्तेमाल हम दूसरी बार फिर से कर देते हैं। छन्नी के ऊपर बचे हुए अरीठा शिकाकई आंवले को मैं धूप में सुखा दूंगी दो दिन के लिए। अगले तीन से चार दिन बाद जब मैं फिर से हेयर वॉश करूंगी दोस्तों, तो वापस इसी अरीठा शिकाकई का इस्तेमाल करूंगी। आप दो बार इस्तेमाल करें, फेंकने की ज़रूरत नहीं है। आज मैं ये जो एक्सट्रैक्ट है इसका इस्तेमाल करने वाली हूँ। जितना हो सके बालों के लिए नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल करेंगे, बाल लंबे समय तक हेल्दी रहेंगे। जितना हो सके केमिकल की चीज़ों से बालों को बचा के रखें। इस हेयर टॉनिक को मैंने एक प्लास्टिक की बॉटल में डाल दिया है ताकि मुझे लगाने में आसानी हो। बालों की जड़ों पर लगाएं, पूरे बालों की लंबाई पर लगाएं और इसे कम से कम 20 मिनट तो लगा रहने दें। 20 मिनट के बाद केवल पानी से हेयर वॉश करें। शैम्पू का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है आपको। ये शैम्पू ही तो है, पहले के लोग इसी से तो सिर धोते थे दोस्तों, तभी तो बाल एक उम्र आने पर सफ़ेद होते थे, सत्तर अस्सी साल की उम्र में। आजकल कम उम्र में बाल सफ़ेद होने लगे हैं। इसका कारण है केमिकल की चीज़ों का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करना। शैम्पू, कंडीशनर, बाज़ार वाला एलोवेरा जेल, इन सारी चीज़ों से बच कर रहें, प्राकृतिक चीज़ों का इस्तेमाल करें। इन चीज़ों के पाउडर भी आते हैं, अरीठा पाउडर, शिकाकई पाउडर, आप चाहें तो इसका इस्तेमाल पाउडर फॉर्म में भी कर सकते हैं, परंतु मैंने अच्छे रिजल्ट के लिए खड़ी चीज़ों का इस्तेमाल किया है ताकि मुझे कोई मिलावट का डर ना रहे।
जिसमें आपको सुविधा हो। कमेंट ज़रूर करिएगा दोस्तों। मेरे इस वीडियो को किस जगह से देख रहे हैं आप, आपका नाम लिखेगा ताकि अगले वीडियो में मैं आपको thank you बोल सकूं। पिछले वीडियो में दोस्तों thanks जाता है कोल्हापुर से स्वाति जी को और साथ ही साथ दोस्तों जलगांव से प्रेम प्रकाश जी को। तो कमेंट ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करिएगा। पूरे बालों की लंबाई पर लगाना है, आप इसे ज़्यादा बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा, अपने आप में ही ये प्रिजर्वेटिव है। तो इस रेमेडी को ट्राई करें, 100% इफेक्टिव वर्क करने वाली रेमेडी है। वीडियो को लाइक करें।